भारत 114 फाइटर जेट खरीदने जा रहा है, लेकिन इस सौदे के लिए भारत को पहले ही राफेल और यूरोफाइटर जेट का ऑफर मिल चुके हैं। लेकिन अब अमेरिका ने भारत को एफ फिफ्टी एक्स की पेशकश करके प्रतिस्पर्धा को और भी जटिल बना दिया है, क्योंकि एफ टी ए एक्स एक ऐसा फाइटर जेट है जिसमें हथियारों का जखीरा लोड किया जा सकता है और यही चीज भारत को अट्रैक्ट करेगी। आज के इस वीडियो में हम आपको अमेरिका के एफ टी फाइटर जेट की ताकत और राफेल की ताकत से रूबरू करवाने जा रहे हैं। बोइंग ने हाल ही में अपने 50 फाइटर जेट की स्पीड बढ़ाई है। स्पीड के मामले में इस फाइटर जेट का मुकाबला दुनिया में कोई भी फाइटर प्लेन नहीं करता है। एफ फिफ्टी एक्स जेट पहले 3000 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ान भरने में सक्षम था, परंतु अब 3704 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ान भर सकता है। इस विमान को एक या दो पायलट उड़ाते हैं। यह जेट आकार में काफी विशाल है। तिरसठ दशमलव नौ फुट लंबे इस जेट का सबसे बड़ा बिग फैन बयालीस दशमलव नौ फुट का है। अठारह दशमलव छह फुट ऊंचे विमान का खाली वजन लगभग पंद्रह हजार छह सौ चौरानवे किलोग्राम है। एफ फिफ्टी एक्स विमान के टेक वर्जन यानी हथियारों से लदे हुए उड़ान भरते समय इसका वजन लगभग छत्तीस हजार सात सौ इकतालीस किलोग्राम होता है। इसमें दो जनरल इलेक्ट्रिक इंजन लगे हुए हैं जो 131 किलो न्यूटन की ताकतें प्रदान करता है। वह एफ फिफ्टी जेट का कॉम्बैट रेंज एक हज़ार दो सौ बहत्तर किलोमीटर है। अगर पेरी रेंज की बात करें तो ये तीनों एक्सटर्नल फुल टैक्स के साथ 3900 किलोमीटर तक की उड़ान भर सकते हैं। ये ज़्यादातर साठ हजार फीट की ऊंचाई तक जा सकते हैं। है दोस्तों, एफ फिफ्टी एक्स पचास हजार फीट प्रति मिनट की गति से सीधी उड़ान भर सकता है। इसमें 20 मिलीमीटर की एक कैन लगी हुई है जो प्रति मिनट 500 बुलेट फायर कर सकती है। इसके अलावा इसमें 23 हार्ड पॉइंट दिए गए हैं। हवा से हवा में मार करने वाली तीन तरह की मिसाइलें लगाई जा सकती हैं, जिनमें एल टी ग्रेड की जा सकती है। इसमें हवा से सतह पर मार करने वाली तीन मिसाइलों के अलावा दो तरह के बम लगाने की क्षमता है। इसमें रेथियॉन के टीए रडार सिस्टम के साथ साथ एक काउंटरमेजर सिस्टम भी है। अब बात करते हैं राफेल जेट की। राफेल को ताकत के मामले में दुनिया के सबसे उन्नत लड़ाकू विमानों में से एक माना जाता है। यह चार डॉट पाँच पीढ़ी का दुनिया का सबसे शक्तिशाली लड़ाकू विमान है। इसे दो पायलट नियंत्रित करते हैं। लंबाई पचास दशमलव एक फीट और ऊंचाई सत्रह दशमलव छह फीट है।
यह 1912 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ान भर सकता है। इसकी कॉम्पैक्ट रेंज 1850 किलोमीटर है। इसकी उड़ान सीमा 3700 किलोमीटर और अधिकतम ऊंचाई इक्यावन हजार नौ सौ बावन फीट है। यह 30 मिमी कैनन से लैस है जो प्रति मिनट 125 राउंड फायर करने में सक्षम है। राफेल में 14 हार्ड पॉइंट है जो हवा से हवा, हवा से जमीन और परमाणु मेट्रीट मिसाइलों को लगा सकते हैं। इसके अलावा राफेल कई तरह के युद्ध सामग्री ले जा सकता है, जिससे यह अधिक खतरनाक लड़ाकू विमान बन जाता है। अगर भारत नए राफेल लड़ाकू विमान खरीदता है तो ये मौजूदा लड़ाकू विमानों से ज्यादा आधुनिक और शक्तिशाली होंगे, क्योंकि फ्रांस ने राफेल का नया संस्करण राफेल ए पाँच तैयार किया है और इसमें कुछ खास फीचर्स जोड़े गए हैं। इस विमान में loyal big man fighter drone को शामिल किया जा सकता है। राफेल सेल्फ Defence सिस्टम के साथ जेमिनी रडार से लैस है, जो इसे युद्ध के मैदान पर एक प्रोटेक्टिव वॉल लेयर बनाने की अनुमति देता है, जिसे कोई भी दुश्मन मिसाइल भेद नहीं सकती है। स्टाइल्स तकनीक के अलावा ये जेट हाइपरसोनिक गति से उड़ान भरने में सक्षम होंगी, जिससे वे पलक झपकते ही दुश्मन को नष्ट कर सकेंगी। इससे राफेल काफी दूर तक मार कर सकेगा। मौजूदा मिसाइल रक्षा तकनीक से इन्हें मार गिराना मुश्किल है। फ्रांसीसी वायुसेना के मुताबिक नया राफेल अमेरिका के एफ पैंतीस फाइटर जेट से लड़ने में सक्षम है। फ्रांस का राफेल और अमेरिका का 50 जेट दोनों ही अपनी अपनी श्रेणी में जबरदस्त लड़ाकू विमान है, जबकि राफेल नया है 50 हैवी वेट कैटेगरी का एक लड़ाकू जेट है। यह राफेल से भी ज्यादा हथियार ले जा सकता है। इसके अलावा इसकी स्पीड राफेल से करीब दोगुनी है। जहां राफेल डॉगफाइटिंग में उत्कृष्ट है, वहीं एफ फिफ्टी बमबारी में बेजोड़ है। इसमें हजारों टन गोला बारूद ले जाने के साथ साथ बमबारी की सुनामी लाने की भी क्षमता है। तो इस वीडियो में अभी बस इतना ही। इस वीडियो को देखने के बाद आपको क्या लगता है कि भारत कौन सा फाइटर जेट खरीदना चाहता है? क्या भारत को अमेरिका का प्रस्ताव स्वीकार करना चाहिए? आप अपने विचार comment बॉक्स में अवश्य साझा करें और यदि आपने अभी तक इस चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर ले ताकि आप भविष्य के वीडियो समय पर प्राप्त कर सकें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।